नमस्कार, मेरा नाम है प्रवीण और आप सभी का स्वागत है न्यूज़ क्लिक के शो डेली राउंडअप में। आइए नजर डालते हैं आज के मुख्य सुर्खियों पर। उपचुनाव परिणाम भाजपा के लिए बड़ा सबक, तमिलनाडु के पटाखे वालों के लिए रोशन नहीं रहेगी यह दिवाली। दिल्ली महिला आयोग ने विराट अनुष्का की बेटी के खिलाफ नफरत के मामले में लिया स्वतः संज्ञान। और आखिर में हम बात करेंगे corona update की। देश में 24 घंटे में करीब 12,000 नए मामले सामने आए। 2022 में होने वाले सात राज्यों के विधानसभा चुनाव से पहले तेरह राज्यों में हुए उपचुनाव के नतीजे भारतीय जनता पार्टी को काफी सबक देने वाले साबित हुए हैं। खासतौर से हिमाचल प्रदेश का परिणाम भाजपा के लिए एक बड़ा झटका है, जहां अगले साल दिसंबर में चुनाव होने वाले हैं। इस उपचुनाव में हिमाचल प्रदेश में सत्तारूढ़ भाजपा को बड़ा झटका देते हुए विपक्षी दल कांग्रेस ने तीनों विधानसभा सीटों यानी फतेहपुर, अर्की और जुब्बल कोटखाई और प्रतिष्ठित मंडी लोकसभा सीट पर जीत हासिल की। इस तरह बंगाल में तृणमूल ने राज्य की सभी चार विधानसभा सीटों पर जीत हासिल की। इसमें वे दो सीटें भी शामिल हैं जो उसने भाजपा से छीनी हैं। राजस्थान में कांग्रेस ने अपनी एक सीट बरकरार रखी और भाजपा से एक सीट छीन ली। भाजपा के उम्मीदवार न केवल उपचुनाव हार गए, बल्कि धरियावाड़ और वल्लभनगर निर्वाचन क्षेत्रों में क्रमशः तीसरे और चौथे स्थान पर रहे। कर्नाटक में भाजपा ने जद एस से सिंदगी विधानसभा सीट छीन ली, लेकिन हंगल सीट पर कांग्रेस से हार गई। इसे मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई के लिए एक झटके के रूप में देखा जा रहा है। इन उपचुनाव में भाजपा और उसके सहयोगी दलों ने चौदह सीटों पर जीत दर्ज की, जबकि कांग्रेस ने आठ सीटें जीती हैं। इस उपचुनाव के तहत मतदान 30 अक्टूबर को हुआ था, जबकि मतगणना मंगलवार यानी 2 नवंबर को हुई। कल दीपावली का त्योहार है, मगर तमिलनाडु के पटाखे बनाने वालों के लिए यह दिवाली रोशन नहीं रहेगी। तमिलनाडु के विरुधुनगर जिले के शिवकाशी में रहने वाले पटाखे वालों के लिए पहले नोटबंदी, फिर जीएसटी और उसके बाद पटाखों पर प्रतिबंध और महामारी के संकट के डर की वजह से वे बेहद परेशानी का सामना कर रहे हैं। इस बीच पटाखे के उत्पादन में भी इस साल आई कोरोना की दूसरी लहर की वजह से 50% की गिरावट देखी गई। इसके अलावा पटाखों पर लगे प्रतिबंध की वजह से दिहाड़ी मजदूरों पर भी संकट बढ़ता जा रहा है। भारत की न्यूजीलैंड से हार और विराट कोहली द्वारा अपने साथी खिलाड़ी मोहम्मद शमी के समर्थन का जवाब सोशल मीडिया ट्रोल्स ने बड़े ही भद्दे तरीके से दिया, जिसमें लोगों ने इस हद तक नफरत दिखाई कि विराट कोहली और अनुष्का शर्मा की नौ महीने की बेटी को रेप थ्रेट्स तक दिए गए। इस मामले पर दिल्ली महिला आयोग ने स्वतः संज्ञान लिया। इस पर क्या कहना है वरिष्ठ पत्रकार अभिसार शर्मा का, आइए उन्हें सुनते हैं।
दोस्तों, नफरत की कोई हद नहीं होती है। विराट कोहली का सिर्फ इतना दोष था कि जब मोहम्मद शमी को बुरी तरह से ट्रोल किया जा रहा था, उनके धर्म पर सवाल उठाए जा रहे थे, सिर्फ इसलिए कि भारत पाकिस्तान से 10 विकेट से हार गया था और नफरत के अंध भक्त जो हैं उन्हें लगा कि पाकिस्तान की हार के लिए हमें सिर्फ मोहम्मद शमी को दोष बढ़ना चाहिए, तब विराट कोहली सामने उभर कर आए थे। विराट कोहली ने सिर्फ यह कहा था कि मैं मोहम्मद शमी के साथ खड़ा हूँ और तुम ट्रोल से नहीं डरता हूँ मैं। तुम जब जब हमला करोगे मोहम्मद शमी के ऊपर, हम हमेशा मोहम्मद शमी के साथ खड़े होंगे। नतीजा क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। भारतीय जनता पार्टी का जो प्रचार तंत्र है ना, वो एक निहायत ही अश्लील हैशटैग को समर्थन देता है जो कि विराट कोहली के खिलाफ चलाया जा रहा होता है। ये लोग कई प्रबुद्ध समर्थक हैं भारतीय जनता पार्टी के, वो लोग उस अश्लील हैशटैग को समर्थन दे रहे होते हैं। मगर बात वहाँ नहीं रुकती है। अचानक एक ट्विटर हैंडल विराट कोहली की 10 महीने की बच्ची के साथ दुष्कर्म करने की धमकी देता है, सिर्फ 10 महीने की बच्ची। और उसके बाद क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के प्रचार तंत्र के कई लोग कहते हैं कि जिस ट्विटर हैंडल ने धमकी दी है वो दरअसल पाकिस्तान का है, यानी कि तुम विराट कोहली को समर्थन नहीं दे सकते, तुम उन्हें गाली दे रहे हो। अब जिस शख्स ने उनकी बच्ची को बलात्कार या दुष्कर्म की धमकी दी, तुम उसे पाकिस्तानी बता रहे हो, यानी उसे भी तुम समर्थन दे रहे हो ताकि पुलिस उस पर कोई कार्रवाई ना करे। मैं आपको बता दूँ, इस मुद्दे पर राहुल गांधी और दिल्ली महिला आयोग दोनों ने समर्थन दिया है। दिल्ली महिला आयोग, जैसे कि आप जानते हैं कि अरविंद केजरीवाल सरकार के अंतर्गत आती है। राहुल गांधी ने क्या कहा है? Dear Virat, these people are filled with hate because nobody gives them any love, forgive them, protect the team. Rahul Gandhi बहुत सही बात कह रहे हैं। जो लोग तुम पर हमला कर रहे हैं ना विराट, वो नफरत से भरे हुए हैं, इन्हें कोई प्यार नहीं देता, इन्हें माफ कर दो, अपनी टीम को और बुलंद करो। और बिल्कुल सही बात है दोस्तों। आप मुझे बताइए ना, जब पत्रकार गौरी लंकेश की हत्या हुई थी, तब एक ट्विटर यूजर जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ट्विटर पर फॉलो करते हैं, उसने गौरी लंकेश के बारे में जो अपशब्द कहे थे उसे मैं दोहरा भी नहीं सकता हूँ। उसकी मौत पर जश्न मनाया था। अब भी भारतीय जनता पार्टी के कई नेता इसे फॉलो करते हैं। पीयूष गोयल, देश के उद्योग मंत्री पीयूष गोयल का यह ट्विटर हैंडल है, पीयूष गोयल ऑफिस। यह हैंडल कई गालीबाज लोगों को फॉलो करता है, क्योंकि देखिए पीयूष गोयल तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पदचिन्हों पर चल रहे हैं, वो कल को देश के प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, तो उन्हें क्या लगता है कि इसी तरह के गालीबाज लोगों को फॉलो किया जाए।
तो बिल्कुल यहाँ सही कह रहे हैं राहुल गांधी। मैं आपको यह भी बताना चाहता हूँ कि स्वाति मालीवाल, जो कि दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष हैं, उन्होंने क्या कहा है आपकी स्क्रीन पर। विराट कोहली की नौ महीने की बेटी को जिस तरह ट्विटर पर दुष्कर्म की धमकी दी गई वो बेहद शर्मनाक है। इसी टीम ने हमें हजारों बार गौरवान्वित महसूस कराया है। हार पर यह घटियापन क्यों? मैंने दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी किया है, नौ महीने की बच्ची को रेप की धमकी देने वाले सभी लोग गिरफ्तार हों। और आप जानते हैं दोस्तों, सबसे दुख की बात क्या है, जैसे मैंने कहा आपको, जिस हैंडल, और वो हैंडल कौन सा है मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो हैंडल है crick crazy girl, at the rate crick crazy girl. इसी हैंडल की तरफ से विराट कोहली की दस महीने की बच्ची को दुष्कर्म की, उसे वायोलेट करने की धमकी आई थी और भारतीय जनता पार्टी के कई समर्थक इस हैंडल को पाकिस्तानी बताने लग गए। मैं इनसे पूछना चाहता हूँ कि तुम्हें चलो विराट कोहली से इस बात को लेकर प्रॉब्लम थी कि उसने मोहम्मद शमी को समर्थन क्यों दिया, क्योंकि तुम्हारे अंदर मुस्लिम विरोध भरा हुआ है, वो बात सही है। मगर जब विराट कोहली की बच्ची के साथ दुष्कर्म करने की धमकी दी जाती है, वो तो दोस्तों सारी हदों को पार की कर जाती है। सबसे बड़ी बात, राक्षस भी ऐसे आदमी का समर्थन नहीं करेगा। एक आदमी अंदर से जितना भी बुरा हो, ऐसे आदमी का कभी समर्थन नहीं करेगा, मगर भारतीय जनता पार्टी का प्रचार तंत्र उसके साथ खड़ा है यह बताते हुए कि साहब वो तो भारत में है ही नहीं, वो तो पाकिस्तान में है। क्या तुम्हें अंदाजा है कि तुम अंदर से कितने खोखले हो गए हो? तुम जहर से सराबोर हो गए हो सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी को समर्थन देने के चक्कर में।
और आखिर में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार यानी 3 नवंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 11,903 नए मामले दर्ज किए गए हैं और 311 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश में भर में कोरोना से पीड़ित एक चौदह हजार एक सौ उनसठ मरीजों को ठीक किया गया और एक्टिव मामलों में दो हजार पाँच सौ सड़सठ मामले कम हुए। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ तिरालीस लाख आठ हजार एक सौ चालीस हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख उनसठ हजार एक सौ इक्यानवे लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित तीन करोड़ अड़तीस लाख संतानवे हजार सात सौ चालीस मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक लाख इक्यावन हजार दो सौ नौ हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक एक अरब सात करोड़ उनतीस लाख छाछठ हजार तीन सौ पंद्रह डोज दी जा चुकी है, जिनमें से इकतालीस लाख सोलह हजार दो सौ तीस वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।